आज हम पढ़ने जा रहे हैं class 10th का chapter 1st that is real numbers जोकि हम class 9th में इनके बारे में पढ़गे आ चुके हैं कि क्या होते हैं? यह होते हैं rational numbers plus irrational numbers उसमें rational numbers क्या होते हैं? P by Q form के where P and Q are integers and Q is not equal to 0 और irrational numbers क्या होते हैं? which can not be written in the form of P by Q where P and Q are integers and Q is not equal to 0 यह क्या होते हैं? अगर इस form में ना लिखे जा सके तो irrational और इस form में लिखे जा सके तो rational numbers ठीक है? तो आप इनके बारे में हम थोड़ा आगे बढ़ेंगे इनसे related theorems और some aspects like edge के फैल से निकालने के लिए तो उनके बारे में बढ़ेंगे तो अपना topic स्टार्ट करते हैं आज के लिए हम तो सबसे पहले अगर मैं कोई दो positive integers की बात करूँ कोई भी दो positive integers इसे कोई बना सकते हैं जिससे की 5 के साथ कुछ multiply करें या इसको भी लिख सकते हैं कैसे 20 की इसके बराबर है 3 into 6 plus 2 3 6 जा 18 plus 2 20 यानि की कोई भी दो positive integer ले हम मालो हम ले लिए 5 और 12 लिए तो इसको क्या लिख सकते हैं 5 और 12 को कैसे लिखा जा सकते हैं 5 equal to 12 into 0 plus 5 2 0 0 plus 5 कोई भी दो positive integer ले उनको हम किस form में लिख सकते हैं एक दूसरे की form में मतलब कि form बना सकते हैं ऐसे वाली जिसमें क्या होगा यह मालो कोई भी दो positive integer इसको A बोल दे इसको B बोल दे तो हमेशा इस A और B कोई भी दो positive integer होंगे उनके लिए कोई अलग से दो number unique हमेशा लाई करेंगे या फिर exist करेंगे जो इस form 23 को 20 की form में बना सकते हैं तो क्या होगा हो A और B कोई भी है कैसे होगे मालो Q plus R इस form में लेके आ सकते हैं ठीक है और R हमेशा क्या होगा R is always दिखो जहां तक हमको दिखाए दे रहा है R हमेशा इस वाले value से यह दिख रहा है B जो हमने R लिया है यह वाला यह वाला हमने R लिया है यह वाला इस B से हमेशा छोटा है दिखाए दे रहा R is always less than B तो B से तो हमेशा छोटा होगा ठीक है B से हमेशा छोटा होगा अगर equal होगा तो यहां होता 5 और 10 ले ले हूँ 10 को कैसे लिख सकते है 5 into 2 plus 0 ठीक है 0 हो सकता है इसका मतलब 0 हो सकता है 0 हो सकता है तो 0 की equal होगा या 0 से बढ़ा होगा तो क्या फोम आएगी यह आएगी यानि कि R या तो 0 होगा या 0 से बढ़ा मगर B से हमेशा छोटा होगा ठीक है यहां equal to का sign नहीं होगा इस sign का मतलब क्या होता है अगर यहां 1 यहां A लिखे और यह sign बीच में यह लगाए इसका मतलब क्या है एक तो less than या तो less than हो सकता है और यह हलका सा equal to में से एक हिसा निकाल लिए यह वाला ठीक और यह यह यहां लगा तो equal होगा या और का मतलब है यानि कि इसको कैसे पहलेंगे A less than और equal to B या तो less than होगा या equal to B होगा सभी चीज़ों से यह चार पाचा एक्जामपल आपने जो लिए है यह हमारा क्या conclusion निकला कि अगर कोई भी दो positive integer ले A और B चीक है तो उनके लिए unique integers लाई करेंगे Q और R such that A is equal to B into Q plus R and R is always less than B and greater than equal to 0 यह form हमारे पास जो बन के आईए हम कोई भी दो integer लेने से अगर हम 19 और 4 ले ले तो 4 into 4 16 plus 3 इसके एक्वल आया 19 के बरावर तो 19 equal to 4 into 4 plus 3 यह B हो गया इसमें यह A हो गया यह Q और यह R हमेशा जाए तो छोटा होगा यह equal to 0 हो सकता है मगर B से हमेशा छोटा होगा Euclidean Division लेमा यह क्या होता है Euclidean Division लेमा क्या होता है इसकी definition आप उपर लिख देते हैं तो अब definition लिखेंगे Euclidean Division इसमें आया division का मतलब divided करना, Euclidean कोई scientist है उसके नाम पे और lemma का मतलब होता है Already Proved जो पहले ही proof कर चुके है जिस statement को उसका use करके हमने ये कोई statement प्रूफ की है तो lemma का मतलब है already proof है इसका कोई proof नहीं है ये already proof किया हुआ है ठीक है, lemma is a statement which is already proof and used to prove some other theorems कुछ और theorem को प्रूफ करने के लिए इसका use होता है तो ये क्या है, given positive integers A and B there exist some integer P and sorry Q and R such that A equal to B Q plus R, V is यो का मतलब B into Q where ये क्या हो जो limit होगी इसकी R के उपर, R is always greater than equal to 0 and less than B वो हमने भी proof गया, यानि कि ये क्या और remainder theorem की तरह है हमारे पास ये क्या divisor, sorry ये क्या है divisor, dividend, divisor, quotient, remainder ठीक है तो remainder तो हमेशा जिससे divide करते हैं उससा छोटा होता है या जिरो होता है या इससे छोटा होता है जिससे हम divide करते हैं उससे तो ये एक तरीके से division algorithm की तरह है ठीक है, मगर only for positive integers A and B तो इसमें हमेशा positive integers लेंगी A और B और वहाँ कोई exist करेंगे there exist some integers Q and R which are unique these are unique ठीक है, there exist some integers Q and R unique such that ये unique होंगे Q are A is equal to BQ plus R की तरह होंगे ठीक है, और इसका use कहा होता है हमारा use होता है HCF, highest common factor निकालने में तो इसको याद रखना ये किसमें use होती है highest common factor निकालने में अब जैसे अब जैसे देख लो अगर हमारे पास कोई दो number दे रखें मालो 124 और स्तिरखाए 72 हमको इन दोनों होगा HCF निकालना है तो इसका use कैसे होगा first greater वाले number को हम क्या consider कर लेंगे A, और smaller वाले को क्या consider कर लेंगे B, ठीक है तो first step क्या होगा, हमको निकालना है A equal to B plus Q sorry, B into Q plus R, ये करना है ठीक है, ये करना है तो यहां होगा 124, यहां होगा 72 अब कोई ऐसा number लें जो 124 के या तो करीब हो यानि कि इसको ऐसे multiply करें या तो इसके equal आजाए या इससे कम 72 को अगर 2 से multiply करते हैं तो 144 आता है तो 1 से multiply करेंगे plus में इस से multiply करेंगे जो minus करने के पास जो remainder बचेगा वो क्या आएगा वो यहां पर लिख देंगे तो 728 and 24 52 ठीक है तो क्या आएगा 52 अब यहां पर हमको HCF इसका मतलब देखो यहां पर अगर हम देखें क्या HCF आगया अभी नहीं आए तो HCF कैसे निकालेंगे अगर यह step यहां तक complete होगा इसके बाद एक और step क्या होगा कब तक लेंगे step जब तक यहां पर R जो है 0 ना आ जाए तो अगर R 0 आ जाए तो यहीं पर step रूप जाएगा और जो B होगा वो हमारे पास HCF आजाएगा अगर R 0 नहीं आ रहा है तो हम इसी step को दोबारा दोराएंगे इससे step को repeat करेंगे ठीक है तो अब यहां plus में क्या आएगा क्योंकि एक 72 से multiply करेंगे 104 इससे ज्यादा जारट तो इससे multiply गया और minus के कितना है 20 अब B R 0 नहीं आ तो क्या करेंगे फिर से step को revise करेंगे तो यहां 52 लेंगे A को is equal to 20 इन्टू में इसके करीब ले गया 2 से करें तो 43 से करें तो 60 तो 2 से करीब जाएग 2 से multiply गया बच कितना गया हो 40 और यह 12 तो यहां बच गया 12,52 ठीक है अब भी 0 नहीं आया तो अब क्या करेंगे फिर से step हो यह क्या बन गया A यह बन गया B 20 equal to 12 12 into 1 plus 8 कितना हो गया 20 अब यह आर नहीं है फिर से repeat करेंगे 12 equal to 8 into 1 plus 4 ठीक है अब 8 equal to 4 into 2 plus 0 यानि कि यहां पर हमारा remainder 0 R 0 आ गया तो जो B है अब यह क्या गया इन दोनों का HCF तो HCF क्या आ गया ठीक है समझाय कैसे करेंगे अगर दो number लें उसमें से बड़े वाले को greater one क्या होगा A smaller one क्या होगा B A equal to B Q plus R कोई Q और R लेंगे Q ऐसा choose करेंगे जिसमें multiply करने के बाद जो value है वो A से या तो equal to R या उससे कम उसके बाद उसको minus करेंगे तो R आ जाएगा उसको solve करेंगे तो आज हम यहीं तक करते हैं Euclidean Division Lemma जो उसकी definition है वो statement और फिर यह कहां HCM में कैसे निकाल देंगे next वीडियो में हम आगे स्टार्ट करेंगे real numbers के साथ और S.E.N.C.R.T. के examples और exercise साथ साथ करते चलेंगे